हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, उड़ीसा के फार्मासिस्ट के एग्जाम के लिए हमने एमसीक्यूज की सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जिसमें हम लोग 3000 एमसीक्यूज जो है सब्जेक्ट वाइज और सिलेबस के according topic wise MCQs discuss करने वाले हैं, है ना। तो जो है मैंने आपको टॉपिक जो है मैं आपको पहले बता देती हूँ, तो मेरे हिसाब से आप लोगों ने पढ़ के रखा होगा। आपको पता ही है आज हम drug store and business management DSBM के एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो इसके कुछ क्वेश्चंस हैं जो यहाँ पर मैं लेके आई हूँ। तो ऑलमोस्ट आपको DSBM के आ, तीन से चार वीडियो में DSBM कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो पहले DSBM को हम कंप्लीट कर लेते हैं। ओके, आ, तो इसमें देखिए हम लोग जो अपना डिप्लोमा का सिलेबस होता है उसके अकॉर्डिंग प्रेपरेशंस कर रहे हैं, ठीक है। तो आपके उड़ीसा के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, बाकी और भी आपके जितने भी गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्जाम्स होते हैं सभी में हमारा डिप्लोमा का ही सिलेबस होता है, है ना। तो अगर आप जैसे झारखंड में फार्मासिस्ट की वैकेंसी आई है, झारखंड के लिए अप्लाई कर आ, मतलब कि प्रेपरेशंस कर रहे हैं, और दिल्ली में भी आपकी वैकेंसी आएगी, है ना, मतलब नोटिफिकेशन ऑफिशियल अभी आया नहीं है, वैसे आपकी वैकेंसी आ गई है, थ्री हंड्रेड प्लस पोस्ट है, ठीक है। और बाकी जितने भी आपके स्टेट के और सेंट्रल लेवल के आपके फार्मासिस्ट के एग्जाम हैं तो उनके लिए ये सीरीज देखिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। ओके, तो इसमें मैं आपको कंप्लीट सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके एमसीक्यूज प्रोवाइड कराऊंगी, ठीक है। आप अपने पास जितनी भी जो भी आपके पास रेफरेंस बुक्स, आप जितनी जो भी बुक्स है आपके पास वहाँ से पढ़िए, फिर आके यहाँ पर एमसीक्यूज प्रैक्टिस करिए मेरे साथ। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। ओके, तो देखिए स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन है, ठीक है, हम लोग जो है drug store and business management DSBM के एमसीक्यू डिस्कस करेंगे आज। ओके, देखिए इसमें है फर्स्ट क्वेश्चन हमारा बिजनेस मीन्स। तो बिजनेस का क्या मतलब होता है, बिजनेस मीन्स। देखिए देखिए जो हमारा बिजनेस होता है ना, बिजनेस में आपका कॉमर्स आ जाएगा और और क्या आ जाता है, इंडस्ट्री आ जाता है। इंडस्ट्री में डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्री है, एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री होती है, जेनेटिक इंडस्ट्री होती है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री होती है और कंस्ट्रक्टिव इंडस्ट्री होती है, है ना। कॉमर्स में क्या आ जाएगा, कॉमर्स में आपका जैसे बैंकिंग हो गया, है ना, ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, इंश्योरेंस आ जाएगा, ट्रेड, वेयर हाउसिंग, पैकेजिंग, ये सब आ जाएगा। ओके, ट्रेड में फिर हमारे आगे आगे हम सारा पढ़ेंगे, इंटरनल ट्रेड और इंटरनेशनल ट्रेड होता है। ओके, तो बिजनेस मीन्स, बिजनेस का क्या मतलब है, सिंपल पूछा है, इंडस्ट्री एंड कॉमर्स है, ट्रेड एंड कॉमर्स है, कॉमर्स है, buying and selling of goods. देखिए बिजनेस में क्या आएगा, बिजनेस में आ जाएगा हमारा कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, है ना। तो आपका देखिए आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन जो है वन हो जाएगा, इंडस्ट्री एंड कॉमर्स आता है बिजनेस में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है function of commerce establish the contact between. Okay, तो जो कॉमर्स है तो इसमें किस किस के बीच में कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश होता है, देखिए buyer and sellers, buyers, consumers या सेलर। ओके, तो इसमें होता है जो बायर एंड सेलर्स के बीच में कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश होता है। ये आपका अभी तमिलनाडु में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए ए राइट हो जाएगा। देखिए कॉमर्स जो होता है primarily concerned with the establishment of contact between producer, है ना, जो गुड्स प्रोड्यूस कर रहा है, and seller through trade, trade के थ्रू इनके बीच में कॉन्टैक्ट रहता है प्रोड्यूसर और सेलर के बीच में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है buying and selling of goods in order to make profit. Buying and selling of goods in order to make profit, इसे क्या कहेंगे? गुड्स को बाय करना और सेल करना in order to make profit, trade कहेंगे, डायरेक्ट सर्विस कहेंगे, कॉमर्स कहेंगे, इनडायरेक्ट सर्विस कहेंगे। तो इसे क्या कहेंगे? ट्रेड कहेंगे। Buying and selling of goods in order to make profit is called trade. Okay, और कॉमर्स क्या होता है? It is the part of business activity which is related to distribution and selling of goods and service और exchange of commodities. Okay, जो गुड्स एंड सर्विस होती है, देखिए जो गुड्स और, और सर्विस जैसे जहाँ प्रोड्यूस होती है वहाँ से कंज्यूमर्स जो डिफरेंट डिफरेंट जगह पर होता है वहाँ पहुँचाना होता है, डिस्ट्रीब्यूट करना होता है। तो कह रहे कॉमर्स में part of the business activity which is related to distribution and selling of the goods and service और एक्सचेंज ऑफ कमोडिटीज आ जाएगा। नेक्स्ट है import of foreign goods of one country and export it to other country is called. देखिए दिल्ली में आया हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस पेपर जो 2021 में हुआ था दिल्ली का, उसमें पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। ओके, देखिए import of foreign good of one country, एक कंट्री से तो इंपोर्ट कर लिया एंड एक्सपोर्ट, अब उसको ना एक्सपोर्ट कर रहे हैं अदर कंट्री को। एक से तो हमने गुड्स ले लिए, इंपोर्ट करा, दूसरे को वही गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इसे क्या कहेंगे? Export trade, import trade, entrepot या एक्स्ट्रा पोर्ट। देखिए एक्सपोर्ट में सिर्फ एक्सपोर्ट आता, इंपोर्ट में सिर्फ इंपोर्ट आता, लेकिन हमने क्या इंपोर्ट करा फिर उसको एक्सपोर्ट करा, तो ये हो गया एंट्री पोर्ट ट्रेड होता है ये। ओके, ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। ओके, देखिए ट्रेड के बारे में आप लोग देख लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत से क्वेश्चंस बनते हैं। देखिए ट्रेड जो होता है generally classified into the following two broad categories. ठीक है, इसकी दो कैटेगरी होती है, इंटरनल ट्रेड और इंटरनेशनल ट्रेड। इंटरनल और international. Okay, Internal trade is also known as home trade. It consists of sale and exchange of goods within the boundaries of the country. मतलब कि कंट्री के बाउंड्रीज के अंदर ही जो होता है सेल होता है और एक्सचेंज होता है गुड्स का। ओके, तो आपकी जो इंटरनल ट्रेड है उसमें आपका होलसेल ट्रेड और रिटेल ट्रेड आता है। इंटरनल ट्रेड मतलब कि जो एक्सचेंज ऑफ गुड्स होता है, सेल होता है गुड्स का, वो हमारा within the boundaries of the country होता है। इसमें होलसेल और रिटेल आएगा। होलसेल का मतलब it involve sale of goods in comparatively large quantity to those traders who are in direct contact with the retailer. Okay, तो लार्ज क्वांटिटी में जो गुड्स का सेल होगा तो आपका होलसेल में आ जाएगा, और रिटेल में क्या आ जाएगा? In this trade retailer supply requirement of consumers in small quantity as per their needs. Okay, तो रिटेल और होलसेल आप लोग याद रखेंगे।
ये हमारा इंटरनल ट्रेड के बारे में हो गया, जिसको हमने होम ट्रेड भी कहा, इसमें होलसेल और रिटेल आ गया। अब अपनी इंटरनेशनल ट्रेड है, इसको एक्सटर्नल ट्रेड भी कहेंगे। इंटरनेशनल ट्रेड में होता है it means the exchange of goods and service between citizens, business firms और गवर्नमेंट ऑफ डिफरेंट कंट्रीज आ गई उसमें। उसमें था within the boundaries of the country, इसमें आपका डिफरेंट कंट्रीज के बीच में होता है। Okay, it means the exchange of goods and service between the citizen, business firm और government of different countries. It is classified, इसमें इसका क्लासिफिकेशन क्या है, जो आपकी इंटरनेशनल ट्रेड है, इंपोर्ट मतलब कि when a trader of one country purchase good from the traders of other country, एक कंट्री से जो है गुड्स परचेज किया जा रहा है दूसरी मतलब एक कंट्री जो है दूसरी कंट्री से गुड परचेज कर रही है ना, मतलब कि इंपोर्ट कर रही है, तो ये आपका हो गया इंपोर्ट ट्रेड हो गया। एक्सपोर्ट में क्या होगा, trader of one country sells good to the traders of other country, है ना, तो ये आपका एक्सपोर्ट हो जाएगा, इंपोर्ट हो गया, एक्सपोर्ट हो गया। और फिर एंट्री पोर्ट में ना हमने अभी देखा था एक से इंपोर्ट करा दूसरे को एक्सपोर्ट कर दिया। When trader purchase good from one country, एक कंट्री से तो गुड्स परचेज कर लिया, इंपोर्ट कर लिया, and sells the same good to other country, दूसरी कंट्री को सेल कर रहे हैं, मतलब कि एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये हमारा एंट्री पोर्ट ट्रेड जो हमारे क्वेश्चन में पूछा हुआ था। ओके, तो ट्रेड के बारे में आपको सारा बता दिया, अभी क्वेश्चन आपसे बनने चाहिए जो ट्रेड के ऊपर आते हैं तो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, domestic trade is also known as export trade, home trade, inter international trade या इंपोर्ट ट्रेड। तो डोमेस्टिक ट्रेड जो होती है ना हमारी, जो होती है होम ट्रेड को ही बोलते हैं ना, आपका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। Next, which one among the following can be considered as home trade, internal trade, international trade, foreign trade या ऑल। तो आपका internal trade is also known as home trade, जिसमें आपका होलसेल ट्रेड और रिटेल ट्रेड आप लोगों ने देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, buying of goods from abroad is known as import, export, entrepot या ऑल। ठीक है, तो एब्रोड से गुड्स की बाय कर रहे हैं तो मतलब कि इंपोर्ट हो रहा है, answer is option one. Next, trade between two countries, दो कंट्री के बीच में पूछ लिया है ना, within the boundaries of the countries था वो तो आपका क्या था, इंटरनल ट्रेड था, है ना, या फिर होम ट्रेड था। लेकिन इसमें क्या है, दो कंट्रीज के बीच में है, बताइए रीजनल ट्रेड होगा, लोकल ट्रेड होगा, होम ट्रेड होगा या फॉरेन ट्रेड होगा। तो ये हमारा इंटरनेशनल ट्रेड होगा या इसको फॉरेन ट्रेड भी बोल देंगे। Okay, option four. नेक्स्ट है transport create place utility, time utility, form utility, possession utility. तो ट्रांसपोर्ट जो है इससे क्या क्रिएट होता है, प्लेस यूटिलिटी।
Answer is option one. Next, advertising and salesmanship helps to remove the hindrance of knowledge, hindrance of place, hindrance of risk या hindrance of spoilage. तो एडवर्टाइजिंग एंड सेल्समैनशिप से क्या रिमूव होता है? Hindrance of knowledge. Okay, option one right हो जाएगा। नेक्स्ट है warehousing remove the hindrance of time, knowledge, place या पर्सन। तो इसमें हो जाएगा आपका warehousing remove the hindrance of time. Next है, आ, इसमें ही लिखे हुए हैं सारे। Okay, warehousing remove the hindrance of time, insurance remove the hindrance of risk, transport system remove the hindrance of place, banking remove hindrance of finance and credit, packaging remove hindrance of risk of spoilage, advertising and publicity remove hindrance of knowledge. Okay, जैसे in commerce hindrance of exchange is removed by trade, bank, insurance, currency. Okay, तो आपका क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन बी हो जाएगा बैंक। नेक्स्ट है system where production and distribution is in the hand of private owners who earn profit is known as socialist system है, government system, mixed economic, capitalist system. कह रहा है सिस्टम जहां पर क्या प्रोडक्शन जो होता है और डिस्ट्रीब्यूशन होता है in the hand of private owners, private owners के हाथ में होता है, जो क्या करते हैं अर्न प्रॉफिट। ठीक है, ये किस में होता है? तो ये होता है हमारा कैपिटलिस्ट सिस्टम में होता है। ओके, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। देखिए जो आपके इकोनॉमिक सिस्टम के टाइप्स पढ़ते हो उसमें तीन मेन टाइप है हमारे इकोनॉमिक सिस्टम के। क्या है? तीन टाइप है, कैपिटलिस्ट सिस्टम है, सोशल सिस्टम, मिक्स्ड सिस्टम। तो आपसे कैपिटलिस्ट सिस्टम का पूछा हुआ था, तो इसमें होता है means of production and distribution are general in the hands of private owners who operate them to earn profit. Okay, तो ये हमारा कैपिटलिस्ट सिस्टम होता है। जैसे breeding of plants and animals is related to, तो मैंने आपको बताया था हमारा जो बिजनेस होता है उसमें कॉमर्स और इंडस्ट्री आता है। तो इंडस्ट्री में मैंने आपको कहा था एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री होती है, जेनेटिक इंडस्ट्री होती है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री होती है और कंस्ट्रक्टिव इंडस्ट्री होती है, है ना। तो इनमें से बताना है आपको breeding of plant and animal is related to, तो extractive, genetic, manufacturing, construction industry, तो चारों टाइप की इंडस्ट्री हमें लिखी हुई है। तो प्लांट्स और एनिमल्स की ब्रीडिंग किस रिलेटेड आपको लग रही है? तो ये हमारा जेनेटिक इंडस्ट्री हो जाएगा। ओके, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। देखिए these are industry which are primarily concerned with multiplying और breeding certain species of animals और plants to earn profit from their sale. Okay, तो एग्जांपल्स में इसके ब्रीडिंग, अ, फॉर्म, फार्म आते हैं, नर्सरीज आती है, कैनल्स आते हैं, पोल्ट्री फार्म आते हैं। तो आपको ना इनमें से किसी एक का एग्जाम्पल देख के भी पूछ सकते हैं ये किस टाइप की इंडस्ट्री में आता है। ओके, तो आपने सारी इंडस्ट्री अच्छे से पढ़नी है, उनके एग्जाम्पल्स भी आपको पता होने चाहिए।
Next, extractive industries are also called dash industry, exhaustive, genetic, synthetic, manufacturing. तो एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज को एग्जॉस्टिव इंडस्ट्रीज भी कहते हैं। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। जैसे जेनेटिक इंडस्ट्री कवर, तो जेनेटिक इंडस्ट्री में क्या कवर होता है? यूपीआर वीएनएल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑयल एक्सप्लोरेशन होता है, कॉस्मेटिक होता है, कैटल ब्रीडिंग आता है, माइनिंग आता है। अब देखिए एग्जाम्पल देखिए बता पूछ लिया आपसे। जेनेटिक इंडस्ट्री में हमने देखा था कैटल ब्रीडिंग हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके, जैसे फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट, मैनेजमेंट के फंक्शन क्या होते हैं? देखिए ये क्वेश्चन आपका यूपी एनएचएम का जो फार्मासिस्ट का एग्जाम हुआ था ना दिसंबर में 2022 में हुआ था, उसमें आया। उसके बाद आपका जो सीआरपीएफ का एग्जाम हुआ 2023 में, देखिए उसमें रिपीट हो गया। ठीक है, सेम टू सेम। अगर किसी ने ये पेपर करा हुआ था ना तो उसके लिए तो बिल्कुल फ्री का ही क्वेश्चन था, फ्री के मार्क्स थे, है ना। तो इसीलिए प्रीवियस पेपर इंपॉर्टेंट होते हैं। फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट, मैनेजमेंट के फंक्शंस क्या है? सिंगल ऑनरशिप होता है, ग्रुप ऑनरशिप होता है, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग एंड डायरेक्टिंग होता है, पार्टनरशिप। तो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में आपका प्लानिंग होता है, ऑर्गेनाइजिंग होता है, डायरेक्टिंग, ये सब आता है। Answer is option C. Next है aim of scientific management is, scientific management का एम क्या है? डेवलपमेंट है, quality control, increase production, cost reduction, testing या एडिक्वेट सप्लाई। तो क्या हो जाएगा इसका option B, quality control, increase production and cost reduction. Next, which of the following the simplest form of business organisation? Simplest form of business organisation कौन सा है? कॉर्पोरेशन होता है, प्रोप्राइटरशिप होता है, प्राइवेट लिमिटेड है, पब्लिक लिमिटेड। तो सिंपलेस्ट फॉर्म जो होता है अपना ऑप्शन बी प्रोप्राइटरशिप होता है। ओके, जैसे oldest form of business organisation, तो अभी आपसे सिंपलेस्ट पूछा, ओल्डेस्ट कौन सा है? Joint stock company, sole proprietorship या पार्टनरशिप या ऑल। तो आपका जो है ऑप्शन टू हो जाएगा, सोल प्रोप्राइटरशिप होता है, इसको वन मैन बिजनेस भी बोलते हैं। Okay, next, maximum number of members in a firm carrying general business, non banking business जो है तो उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हैं? ट्वेंटी, टेन, फिफ्टी या फोर्टी। तो कितने होते हैं? ट्वेंटी होते हैं maximum number of members in a general business, in a firm carrying general business, तो आपका ट्वेंटी हो जाएंगे। ओके, अब maximum number of partners allowed in a banking firm, अब बैंकिंग फर्म का पूछा आपसे टेन, ट्वेंटी, हंड्रेड या फिफ्टी, तो बैंकिंग के लिए आपका जो है टेन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है maximum number of members in a private limited company में कितने मैक्सिमम मेंबर्स होते हैं? ट्वेंटी, थर्टी, फिफ्टी या अनलिमिटेड। तो कितने होते हैं? प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में मैक्सिमम मेंबर्स आपके फिफ्टी होते हैं। किसमें? प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में। और जो है maximum number of persons required to form private limited company, minimum number, maximum तो देख लिया हमने फिफ्टी, मिनिमम कितने होते हैं? फाइव टू फिफ्टी या टेन।
तो मैक्सिमम तो फिफ्टी होते हैं, मिनिमम टू होते हैं प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में। ओके, नेक्स्ट अब maximum number of members in case of public limited company का बताना है। प्राइवेट का देख लिया, अब पब्लिक का बताइए। पब्लिक लिमिटेड कंपनी में maximum number of members twenty, thirty, fifty या अनलिमिटेड। तो मैक्सिमम तो कितने होते हैं? अनलिमिटेड होते हैं। Maximum number of members public limited company में अनलिमिटेड होते हैं। और मिनिमम कितने होते हैं? मिनिमम सात मेंबर्स होते हैं, सात पर्सन होते हैं, और विद नो अपर लिमिट, मतलब मैक्सिमम की कोई लिमिट ही नहीं है, मैक्सिमम तो अनलिमिटेड होते हैं। किसमें? पब्लिक लिमिटेड कंपनी की बात हो रही है। ओके, तो ये सारे आपको याद रखने हैं। ये सारे अभी जो ये मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स, ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी, ये आपका शायद ये ई एस आई सी में पूछा हुआ था ना, जो पेपर हुआ था ई एस आई सी का, उसमें इसके ऊपर क्वेश्चन बना था। नेक्स्ट है पार्टनर्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे सारे पार्टनर्स आपने अच्छे से पढ़ने, आपको पता होना चाहिए पार्टनर्स के बारे में। Partner who contribute the capital to the firm, कह रहे कैपिटल कंट्रीब्यूट कर रहा है but does not take any active part in the business, business में कोई भी एक्टिव पार्ट नहीं लेता, इसे क्या कहेंगे? सीक्रेट पार्टनर कहेंगे, एक्टिव पार्टनर कहेंगे, नॉमिनल पार्टनर कहेंगे, स्लीपिंग पार्टनर कहेंगे। पार्टनर जो कह रहे कैपिटल जो है वो कंट्रीब्यूट कर रहा है but does not take any active part in the business, तो ये हमारे होते हैं स्लीपिंग पार्टनर होते हैं। क्या होते हैं? स्लीपिंग पार्टनर होते हैं, जो कैपिटल तो कंट्रीब्यूट करते हैं but does not take any active part in the business. Okay, sleeping partner के बारे में लिखा हुआ है कि डज नॉट टेक, ये देखिए एक्टिव पार्ट तो नहीं लेते बिजनेस में, does not take active part in the management of fund business, contribute करते हैं कैपिटल को और जो प्रॉफिट या लॉस जो होता है उसे भी शेयर करेंगे। स्लीपिंग या इनएक्टिव पार्टनर्स, ठीक है, स्लीपिंग पार्टनर्स को इनएक्टिव पार्टनर भी बोलते हैं। इनएक्टिव मतलब कि क्योंकि ये does not take active part, तो ये फर्म जो बिजनेस है उसकी मैनेजमेंट में कोई एक्टिव पार्ट ही नहीं ले रहे, तो इसलिए ये क्या इनएक्टिव पार्टनर होते हैं। बट ये कैपिटल तो कंट्रीब्यूट करते हैं और जो प्रॉफिट या लॉस जो होता है उसे भी शेयर करते हैं। ओके, क्लियर है। Next, a partner below the age of 18 does not enjoy the right of full pledge. So in, uh, below the age of 18 देखते ही हमने समझ जाना है किसकी बात हो रही है, माइनर, नॉमिनल, सीक्रेट या स्लीपिंग। तो ये माइनर पार्टनर की बात हो रही है। ओके, ऑप्शन आपका वन हो जाएगा माइनर पार्टनर। काइंड ऑफ कौन कौन से टाइप के पार्टनर्स होते हैं, एक्टिव या वर्किंग पार्टनर होते हैं आपके, ठीक है, स्लीपिंग या इनएक्टिव पार्टनर होते हैं, नॉमिनल पार्टनर्स होते हैं, partner in profit only, secret partner, minor partner, partner by estoppel, ये सारे होते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप का पार्टनर्स। ओके, तो आपका माइनर पार्टनर का हो गया, हमने देख लिया below the age of 18। Okay, next है a partner does not take any active part in the management of firm business. ठीक है, तो एक्टिव पार्ट नहीं लेता मैनेजमेंट ऑफ फर्म बिजनेस। तो अभी हमने स्टार्ट देखा था कौन सा था, एक्टिव पार्टनर नहीं होगा ये, तो sleeping partner, secret partner, nominal partner. Okay, तो ये हमारे हमने देखे थे स्लीपिंग या इनएक्टिव पार्टनर, है ना, स्लीपिंग या इनएक्टिव पार्टनर हमने देख लिया। Does not take active part in the management of firm business, contribute करता है कैपिटल और प्रॉफिट और लॉस भी शेयर करेगा। जैसे partner who are neither entitled to take part in the management nor do they invest and get a share of profit, ठीक है। ये पार्टनर जो है ना तो क्या कर रहे हैं मैनेजमेंट में, आ, वो टेक पार्ट कर रहे हैं, neither entitled to take part in the management nor do they invest and get up share of profit। तो ये कौन से पार्टनर है? साइलेंट पार्टनर है, नॉमिनल है, लिमिटेड है, पार्टनर बाय एस्टोपल। तो ये हमारे साइलेंट पार्टनर है, ऑप्शन वन। ओके, नेक्स्ट है what is that partner called as who has neither contribute any capital to the firm, मतलब कि कोई भी कैपिटल कंट्रीब्यूट नहीं करते, no take part in the management of the firm, ना ही मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करे, but talks to the outsiders, बाहर के जो आउटसाइडर्स हैं, to create and pressure that he is partner of the firm, मतलब आउटसाइडर को ये ऐसा मतलब कि वो इम्प्रेशन बनाते हैं कि वो पार्टनर है, सिर्फ आउटसाइडर्स के लिए होते हैं एक तरीके से। तो पार्टनर बाय एस्टोपल है, स्लीपिंग और inactive partner, secret partner है, पार्टनर इन प्रॉफिट। तो ये आपके होते हैं पार्टनर बाय एस्टोपल होते हैं ये। ओके, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है who is partner in profit. तो पार्टनर इन प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? मतलब कि जो सिर्फ प्रॉफिट में पार्टनर होगा। Partner does not take any active part in the management of firm business. Person who provide some of the capital from business but who does not take active part in the management of business. Partner who get into an agreement to share only profit of the partnership firm, not the loss. ऐसे पार्टनर जो सिर्फ प्रॉफिट को ही शेयर करेंगे, लॉस को नहीं करेंगे, वही हो जाएंगे पार्टनर इन प्रॉफिट ओनली। नाम से ये पता लग रहा है ना, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। बाकी partner who is under the age of 18 दिया आपका, तो हमारा आंसर क्या हो गया, option C. Next medical store deals only in medicine and example of single line store, general store, street store and none. तो ये आपके सिंगल लाइन स्टोर होते हैं, ऑप्शन जो है वन हो जाएगा। नेक्स्ट है society form for the purpose of making valuable the goods to their member at cheap price is called. Karnataka में पूछा हुआ क्वेश्चन है, कंज्यूमर कोऑपरेटिव है, produce cooperative, marketing cooperative, cooperative farming society. तो कंज्यूमर कोऑपरेटिव होती है। Okay, option A. Next mail order business is, तो मेल ऑर्डर बिजनेस क्या है? Retail trade by post, wholesale trade, direct selling method, retail trade. Mail order business होता है retail trade by post. Okay, next है when at least 51% share of a business organization is in the hand of government is called. ये क्वेश्चन बहुत से एग्जाम में रिपीट हुआ है। ओके, तो देखिए पब्लिक कॉर्पोरेशन है, पब्लिक कंपनी है, डिपार्टमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, government company. When at least 51% of business organization are in the hand of government, तो ये हमारी गवर्नमेंट कंपनी हो जाएगी, ऑप्शन आपका 4 राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है multiple shop deals in all good, same type of good, special same type of good या specified type of good. Multiple shop deals in specified same type of goods. Next, channel of distribution does not include which of the following. Channel of distribution में क्या नहीं आता? Wholesalers, transport agencies, retailers, producer. देखिए होलसेलर, रिटेलर, प्रोड्यूसर्स आते हैं, ट्रांसपोर्ट एजेंसीज नहीं आएगा। ओके, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है in an organisation middle channel member is manufacturer, industrialist होता है, कस्टमर होता है, रिटेलर होता है। तो मिडिल चैनल मेंबर में हमारा रिटेलर आ जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है middle man are the person who provide link between the, तो ये भी आपका देखिए दो एग्जाम में आया है। तो मिडिल मैन जो है आपके पर्सन होते हैं who provide link between customer and owner, manufacturer and owner, manufacturer and customer या वर्कर एंड ओनर। तो ये आपके जो होते हैं मिडिल मैन होते हैं, ये पर्सन होते हैं who provide link between manufacturer and customer. Okay, next है wholesaler act as a link between manufacturer and, तो होलसेलर किसके बीच में लिंक है? Manufacturer and retailer, doctor, agent है, कंज्यूमर। तो आपका जो होलसेलर है वो लिंक होता है मैन्युफैक्चरर और रिटेलर के बीच में। Next, in a mail order business goods goods are sold on cash, credit, both cash and credit and instalment basis. तो मेल ऑर्डर बिजनेस में goods are sold on cash basis. Okay, option one. Next है one of the following is not a fixed shop large scale retailers. Fixed shop large scale retailers नहीं है, दिल्ली में ही पूछा हुआ है। देखिए स्पेशलिटी शॉप्स है, हायर परचेज शॉप है, mail order business, cooperative stores. Not a fixed shop large scale retailer में आपकी जो fixed shop large scale retailer में आपकी स्पेशलिटी शॉप्स नहीं आती, बाकी तीनों आ जाएंगी। ओके, और जो फिक्स, देखिए फिक्स शॉप्स में आपकी स्मॉल स्केल रिटेलर भी आता है, लार्ज स्केल रिटेलर भी आते हैं। तो जो स्पेशलिटी शॉप है ना, ये आपकी fixed shop small scale retailers में आ जाएंगे। ओके, देखिए जो fixed shop small scale retailers में आपकी स्ट्रीट स्टॉल्स आती है, सेकंड हैंड गुड्स शॉप आती है, जनरल स्टोर्स आते हैं, सिंगल लाइन स्टोर्स आते हैं और स्पेशलिटी शॉप्स आती है। और जो fixed shop large scale retail retailers है उसमें क्या है, डिपार्टमेंटल स्टोर है, मल्टीपल शॉप्स और चेन स्टोर्स होते हैं, हायर परचेज शॉप्स होती है, मेल ऑर्डर बिजनेस होता है, कंज्यूमर कोऑपरेटिव स्टोर से सब आ जाएगा। ओके, तो आपसे किसी एक का नाम देके भी पूछ सकते हैं ये किस टाइप की शॉप है। ओके, नेक्स्ट अब जैसे ये इसमें पूछ लिया departmental stores are part of, किसके पार्ट है? Fixed shop small scale retailer, itinerant retailer है, स्पेशलिटी शॉप है, fixed shop large scale retailers. तो लार्ज वाले में देखा अभी हमने डिपार्टमेंटल स्टोर है ना, तो ये हमारे fixed shop large scale retailers में हमने देखे थे। अभी डिपार्टमेंटल स्टोर्स है ना, वही है, डिपार्टमेंटल स्टोर आएंगे। Fixed shop large scale retailers में मल्टीपल शॉप्स या चेन शॉप्स हैं, स्टोर्स है, मतलब हायर परचेज शॉप है, मेल ऑर्डर बिजनेस आता है, कंज्यूमर कोऑपरेटिव स्टोर्स आता है। नेक्स्ट है art of planning, organising, staffing, motivating and controlling is called.
तो ये सब किस में आता है? प्लानिंग करना, ऑर्गेनाइज करना, स्टाफिंग, मोटिवेटिंग, कंट्रोलिंग। मार्केटिंग में आएगा, एडवर्टीज एडवर्टाइजिंग स्किल्स में आएगा, मैन्युफैक्चरिंग में आएगा, मैनेजमेंट किसमें आता है? मैनेजमेंट में आता है ये। आंसर इज ऑप्शन डी। देखिए ई एस आई सी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है wholesalers deal in large quantity of goods, small quantity of goods, better quantity of goods या ऑल। तो wholesalers deals in large quantity of goods. Answer is option one. Next है other name of sub stockist. Sub stockist का दूसरा नाम बताइए। एक्रीडिएटेड होलसेल डीलर है, होलसेल डीलर है, सुप्रीम डिस्ट्रीब्यूटर है, क्लियरिंग है, फॉरवर्डिंग एजेंट। तो सब स्टॉकिस्ट जो होते हैं उनको और क्या कहेंगे? होलसेल डीलर भी कहेंगे। आंसर इज ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। देखिए in pharmaceutical trade wholesalers are classified into four category. Wholesaler की चार कैटेगरी है, स्टॉकिस्ट होते हैं, सुप्रीम डिस्ट्रीब्यूटर या सुपर स्टॉकिस्ट होते हैं, होलसेल डीलर या सब स्टॉकिस्ट जो हमसे क्वेश्चन में पूछा हुआ था, क्लियरिंग एंड फॉरवर्डिंग एजेंट्स होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका आंसर हमेशा की तरह आप लोग देने वाले हैं। ओके, तो इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, इसके बाकी के एमसीक्यूज नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊंगी, तो नेक्स्ट वीडियो में आपका DSBM के एमसीक्यूज का ही मिलेगा आपको। ओके, तो देखिए क्वेश्चन आपका buying and selling of goods in order to make profit is called trade, direct service, commerce, indirect service. इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.